राधे राधे, जय श्री कृष्णा। आज मैं आपको संतोषी माता का व्रत कथा और आरती सुनाने जा रही हूँ। अगर आप शुक्रवार संतोषी माता का व्रत करते हैं तो आपको साथ में व्रत कथा और आरती भी सुननी चाहिए। संतोषी माता के व्रत में शुद्धता का और सत्यता का पूरा ध्यान रखना चाहिए। अगर आप संतोषी माता का व्रत करते हैं तो उस दिन सुबह ब्रह्म मुहूर्त में उठकर स्नान आदि करने के पश्चात गोटे के कपड़े पहने, हो सके तो आप चुंदड़ी की साड़ी पहने और संतोषी माता के व्रत में शुद्धता का ध्यान रखें, अर्थात ब्रह्मचर्य का पालन करें। संतोषी माता की पूजन विधि मैं अब आपको बताने जा रही हूँ। सबसे पहले हमें एक पाटा लेना है, पाटे के ऊपर लाल कपड़ा बिछाना है। उसके बाद में संतोषी माता की अगर आपके पास तस्वीर है तो आप तस्वीर लगाएं, फिर फूल माला लगाएं। संतोषी माता की तस्वीर नहीं है तो जो संतोषी माता की किताब है आप उसी किताब को आप पाटे के ऊपर रखें, अच्छे से फूल माला से सुंदर सा सजाएं। उसके बाद घी का दीपक जलाएं, फिर एक लोटा लेवें, लोटे में साफ जल भरें, उसके ऊपर स्वास्तिक बनाएं, लोटे के मुंह को अच्छे से मोड़ी से बांध देवें, उसके ऊपर एक कटोरी में गुड़ और चने भर के रखें। उसके बाद संतोषी माता को बिंदी लगाएं, इस तरह से संतोषी माता की बिंदी लगाएं। उसके बाद जो ये मांग भरने की सिंदूर है, इस तरह से यहाँ पे आप मांग भर देवें। मांग भरने के बाद संतोषी माता के हाथों में मेहंदी लगाएं। इस तरह से आप मेहंदी लेवें और यहाँ हाथों में मेहंदी लगाएं। इससे आपका सुहाग अखंड रहेगा। संतोषी माता का आपके ऊपर हमेशा आशीर्वाद रहेगा। संतोषी माता के व्रत में खटाई का परहेज रखा जाता है। किसी भी प्रकार की इमली, नींबू, अचार, केरी, अमचूर, दही, इसकी खटाई नहीं खाते हैं। हो सके तो परिवार में भी आप किसी भी सदस्य को खटाई न खाने देवें, क्योंकि इसके अंदर खटाई का पूरा परहेज रखा जाता है। संतोषी माता की व्रत कथा जब भी आप सुने तो हाथ में गुड़ और चने लेकर के सुने। पूरी कथा सुनने के बाद में ये जो गुड़ और चना है ये आप अपने आस पड़ोस में, अपने परिवार में सबको प्रसाद के रूप में बांट देवें। और थोड़े से गुड़ और चने आप अपने लिए रखें। जब आप शाम को व्रत खोलें तो सबसे पहले गुड़ और चने का प्रसाद खा के ही व्रत खोलें, उसके बाद ही आप खाना खाएं। और जब आप कहानी सुनेंगे तो आपको इस तरह से हाथ में थोड़ा सा गुड़ और चना हाथ में लेके आपको कहानी सुननी है। फिर ये जो गुड़ और चने हैं, पूरी कथा सुनने के बाद में आपको ये गुड़ और चना गाय को खिला देना है। इसके बाद जो ये पानी है, पूरी कथा सुनने के बाद में जो लोटे का पानी है ये पूरा आप, आपके घर में इस तरह से लेके छींटे देने हैं। ये पवित्र और शुद्ध पानी है, इससे पूरे घर में आपको छींटे देने हैं, इससे आपका घर शुद्ध हो जाएगा। बचा हुआ पानी आपको तुलसी क्यारे में छोड़ देना है, इस पानी को पाँव में नहीं आने देना है। इस तरह से संतोषी माता के व्रत में ये पूरा ध्यान रखा जाता है। अगर आप इस तरह से करेंगे तो माता संतोषी का आपके ऊपर और आपके परिवार पर हमेशा आशीर्वाद बना रहेगा। तो अब आइए, अब हम संतोषी माता के व्रत की कथा सुनेंगे। कथा जब भी मैं आपको सुनाऊं तो आप एक बात का जरूर ध्यान रखें कि आप बीच बीच में हुकारा लेवे, क्योंकि ऐसा कहते हैं कि कथा कहने वाला, सुनने वाला और हुकारा भरने वाला सबको माता संतोषी अपना आशीर्वाद देती है। इसलिए कथा सुनने वाले को बीच बीच में हमेशा हुकारा देना चाहिए।
संतोषी माता की व्रत कथा इस प्रकार है। जय हो संतोषी माता की जय। सिद्ध सदन सुंदर बदन गणनायक महाराज, दास आपका हूँ सदा कीजे जन की काज। जय शिव शंकर गंगाधर जय जय उमा भवानी, सिया राम कीजे कृपा हरि राधा कल्याणी। जय सरस्वती जय लक्ष्मी जय जय गुरु दयाल, देव विप्र ओ संत जय भारत देश विशाल। चरण कमल गुरुजन के नमन करूं मैं शीश, मो घर सुख संपत्ति भरो देकर शुभ आशीष। भक्त बंधुओं और बहनों, आज एक ऐसी पवित्र वार्ता चरित्र रूप में सुना रहे हैं जिसके श्रद्धापूर्वक मनन करने व सुनने से सदगृहस्थ प्राणियों से युक्त घर में हर प्रकार का सुख और संतोष आता है। यह देवी अनेकों रूप वाली बनकर संसार में व्याप्त हो रही है। संसार के सुखों को खोजने वाले लोगों ने बहुत जगह इस देवी का प्रभाव देखा है। लाखों भक्त इस घट घट व्यापी महान शक्ति को भक्ति पूर्वक धारण कर हर प्रकार से सुखी बन चुके हैं। संतोषी माता की कथा। संतोषी माता के पिता गणेश, माता रिद्धि सिद्धि, धन धान्य, सोना चांदी, मोती मूंगा रत्नों से भरा परिवार, गणपति पिता की दुलार, भरी गणपति देव की कमाई, दरिद्रता दूर, कलह का नाश, सुख शांति का प्रकाश, बालकों की फुलवारी, धंधे में मुनाफे की भारी कमाई, मन की कामना पूर्ण, शोक विपत्ति चिंता सब चूर्ण, संतोषी माता का लो नाम, जिससे बन जाए सारे काम। बोलो संतोषी माता की जय। इस व्रत को करने वाला कथा कहते व सुनते समय हाथ में गुड़ व भुने हुए चने रखें।
सुनने वाले संतोषी माता की जय, संतोषी माता की जय, इस प्रकार जय जयकार मुख से बोलते जाएं। कथा समाप्त होने पर हाथ का गुड़ चना गौ माता को खिलाएं और कलश पर रखा हुआ गुड़ चना सबको प्रसाद के रूप में बांट देवें। कथा से पहले कलश के जल से भरे उसके ऊपर गुड़ चने से भरा कटोरा रखें और कथा समाप्त होने और आरती होने के बाद कलश के जल को घर में सब जगह पर छिड़क दें और बचा हुआ जल तुलसी के क्यारे में डाल देवें। सवा रुपए का गुड़ चना लेकर माता का व्रत करें। सवा आने का गुड़ ले तो भी कोई आपत्ति नहीं है। गुड़ घर में हो तो लेवें, विचार न करें क्योंकि माता भावना की भूखी है, कम और ज़्यादा का कोई विचार नहीं। इसलिए जितना अर्पण करें श्रद्धा और प्रेम से प्रसन्न मन होकर व्रत करना चाहिए। व्रत के उद्यापन में अढ़ाई सेर खाजा, मोमनदार पूड़ी, खीर, चने का साग नैवेद्य रखें, घी का दीपक जलाएं, संतोषी माता की जय जय बोलकर नारियल फोड़ें। इस दिन घर में कोई खटाई न खावें, न आप खाएं, न किसी को खाने के लिए देवें। इस दिन आठ लड़कों को भोजन करावें। देवर जेठ घर कुटुंब के लड़के मिलते हों तो दूसरों को ना बुलावें। कुटुंब में न मिले तो फिर ब्राह्मणों के, रिश्तेदारों के या पड़ोसियों के लड़कों को बुलावें। उन्हें खटाई की कोई वस्तु खाने को न देवें। भोजन कराने के बाद यथाशक्ति दक्षिणा देवें। नकद पैसा न दें, कोई वस्तु दक्षिणा में दे देवें। व्रत करने वाला कथा सुन प्रसाद ले, एक समय भोजन करें। इसी तरह से माता अत्यंत खुश होगी और दुख दरिद्रता दूर होकर सभी मनोकामनाएं पूरी हो जाएंगी। माता की कथा। एक बुढ़िया थी, उसके सात पुत्र थे, छह कमाने वाले थे और एक निकम्मा था। बुढ़िया माँ छहों पुत्रों की रसोई बनाती, भोजन कराती, पीछे से जो कुछ बच जाता वो सातवें को दे देती थी। परंतु सातवां बेटा बड़ा ही भोला भाला था, मन में कुछ विचार न करता था। एक दिन अपनी बहू से बोला, देखो मेरी माता का मुझ पर कितना प्यार है। वह बोली, क्यों नहीं, सबका झूठा और बचा हुआ तुमको जो खिलाती है। वह बोला, भला ऐसा भी कहीं हो सकता है? मैं जब तक आंखों से न देख लूं मैं मान नहीं सकता।
बहू ने हंसकर कहा, तुम देख लोगे तब तो मानोगे। कुछ दिन बाद बड़ा त्योहार आया। घर में सात प्रकार के भोजन और चूरमे और लड्डू बने। वह जांचने के लिए सिरदर्द का बहाना करके पतला कपड़ा सिर पर ओढ़कर रसोई घर में ही सो गया और कपड़े में से सब देखता रहा। छहों बाई भोजन करने आए। उसने देखा माँ ने उनके लिए सुंदर सुंदर आसन बिछाए हैं, सात प्रकार की रसोई परोसी है। वह आग्रह करके जिमा रही है। वह देखता रहा। छहों भाई भोजन करके उठे तब माता ने उनकी जूठी थालियों में से लड्डुओं के टुकड़ों को उठाया और एक लड्डू बनाया। झूठन साफ करके बुढ़िया माँ ने पुकारा, उठो बेटा, छहों भाई भोजन करके चले गए हैं, अब तू ही बाकी है, उठ, कब खाएगा? वह कहने लगा, माँ मुझे भोजन नहीं करना, मैं परदेश जा रहा हूँ। माता ने कहा, कल जाता हो तो आज ही जा। वह बोला, हाँ हाँ, आज ही जा रहा हूँ। यह कहकर वह घर से निकल गया। निकलते समय बहू की याद आई। वह गौशाला में गोबर थाप रही थी, वहीं जाकर उससे बोला, दोहा, हम जावें परदेश को, आवेंगे कुछ काल, तुम रहियो संतोष से, धर्म अपनो पाल। वह बोली, जाओ पिया आनंद से, हमरू सोच हटाए, राम भरोसे हम रहें, ईश्वर तुम्हें सहाय। देख निशानी अपनी देख धरु मैं धीर, सुधी हमरी मत बिसारियो, रखियो मन गंभीर। वह बोला, मेरे पास तो कुछ नहीं, यह अंगूठी है सो ले और अपनी कुछ निशानी मुझे दे। वह बोली, मेरे पास क्या है, यह गोबर भरा हाथ है। यह कहकर उसकी पीठ में गोबर के हाथ की थाप मार दी। वह चल दिया। चलते चलते दूर देश में पहुंच गया। वहां एक साहूकार की दुकान थी। वहां जाकर कहने लगा कि भाई मुझे नौकरी पर रख लो। साहूकार को जरूरत थी। वह बोला, रह जा। लड़के ने कहा, तनख्वाह क्या दोगे? साहूकार ने कहा, काम देख कर दाम मिलेंगे। साहूकार की नौकरी मिली। वह सवेरे सात बजे से रात तक नौकरी करने लगा। कुछ दिनों में दुकान का सारा लेन देन, हिसाब किताब, ग्राहकों को माल बेचना, सारा काम वह करने लगा। साहूकार के सात आठ नौकर थे। वे सब चक्कर खाने लगे कि यह तो बहुत होशियार बन गया है। सेठ ने भी काम देखा और तीन महीने में उसे आधे मुनाफे का साझेदार बना लिया। वह बारह वर्ष में ही नामी सेठ बन गया और मालिक सारा कारोबार उस पर छोड़कर बाहर चला गया। अब बहू पर क्या बीती वो सुनो।
सास ससुर उसे दुख देने लगे। सारी गृहस्थी का काम करके उसे लकड़ी लेने जंगल में भेज देते। इस बीच घर की रोटियों के आटे से जो भूसी निकलती उसकी रोटी बनाकर रख दी जाती और फूटे नारियल के खोपरे में पानी देते। इस तरह दिन बीतने लगे। एक दिन वह लकड़ी लेने जा रही थी कि रास्ते में बहुत सी स्त्रियां संतोषी माता का व्रत करती दिखाई दी। वह वहां खड़ी हो कथा सुनकर बोली कि बहनों, यह तुम किस देवता का व्रत करती हो और इसके करने से क्या फल मिलता है? इस व्रत के करने की क्या विधि है? यदि तुम अपने व्रत का विधान मुझे समझाकर कहोगी तो मैं तुम्हारा एहसान मानूंगी। तब उनमें से एक स्त्री बोली, सुनो, यह संतोषी माता का व्रत है। इसके करने से निर्धनता, दरिद्रता का नाश होता है, घर में लक्ष्मी आती है, मन की चिंताएं दूर होती है, घर में सुख होने से मन को प्रसन्नता और शांति मिलती है, नी पुत्र को पुत्र मिलता है, प्रीतम बाहर गया हो तो वह जल्दी आता है, कंवारी कन्या को मन पसंद वर मिलता है, राजद्वार में बहुत दिनों से मुकदमा चल रहा हो तो वह खत्म हो जाता है, सब तरह सुख शांति हो, घर में धन जमा हो जाता है, पैसा जायदाद का लाभ होता है, रोग दूर हो जाता है और जो कुछ मन में कामना हो वह सब इस संतोषी माता की कृपा से पूरी हो जाती है, इसमें कोई संदेह नहीं है। वह पूछने लगी, यह व्रत कैसे किया जाता है, यह भी बताओ तो बड़ी कृपा होगी। स्त्री कहने लगी, सवा रुपये का गुड़ चना लेना, इच्छा हो तो सवा पाँच रुपए का लेना या सवा ग्यारह रुपए का भी सहूलियत के अनुसार लेना, बिना परेशानी, श्रद्धा और प्रेम से जितना बन सके सवाया लेना। सवा रुपए से सवा पाँच रुपए या इससे भी ज़्यादा शक्ति और भक्ति अनुसार लेना। हर शुक्रवार को निराहार रहकर कथा कहना और सुनना, इसके बीच क्रम को टूटने नहीं देना, लगातार नियम पालन करना। सुनने वाला कोई न मिले तो घी का दीपक जला उसके आगे जल के पात्र को रख कथा कहना, परंतु नियम न टूटने देना। जब तक कार्य सिद्ध न हो नियम पालन करना, कार्य सिद्ध हो जाने पर व्रत का उद्यापन कर देना। तीन मास में माता फल पूरा कर देती है। यदि किसी के खोटे ग्रह हो तो भी माता एक वर्ष में अवश्य कार्य को सिद्ध कर देती है।
कार्य सिद्ध होने पर ही उद्यापन करना चाहिए, बीच में नहीं करना चाहिए। उद्यापन में अढ़ाई सेर आटे का खाजा और इसी परिमाण से खीर और चने का साग बनाएं। आठ लड़कों को भोजन कराना, जहां तक हो देवर जेठ भाई बंधु कुटुंब के लड़कों को ही लेना है। न मिले तो रिश्तेदारों और पड़ोसियों के लड़के को बुलाना, उन्हें भोजन कराना, यथाशक्ति दक्षिणा दे के माता का नियम पूरा करना। उस दिन घर में कोई खटाई न खावे। यह सुनकर बुढ़िया के लड़के की बहू चल दी। रास्ते में लकड़ी के बोझ को बेच दिया और उन पैसों से गुड़ और चना ले माता के व्रत की तैयारी कर आगे चली। सामने मंदिर देख पूछने लगी कि यह मंदिर किसका है। सब कहने लगे, संतोषी माता का मंदिर है। यह सुनकर माता के मंदिर में जा माता के चरणों में लौटने लगी। दीन होकर विनती करने लगी, हे माँ, मैं निपट मूर्ख हूँ, व्रत के नियम कुछ नहीं जानती, मैं बहुत दुखी हूँ। हे माता जग जननी, मेरा दुख दूर करो, मैं आपकी शरण में आई हूँ। हे माता, मुझ पर दया करो। एक शुक्रवार बीता कि दूसरे शुक्रवार को ही उसके पति का पत्र आया और तीसरे को उसका भेजा हुआ पैसा भी पहुंच गया। यह देख जेठानी मुंह सुकोड़ने लगी, इतने दिनों में पैसा आया है, इसमें क्या बड़ाई है। लड़के ताने देने लगे, काकी के पास अब पत्र भी आने लगे हैं, रुपया भी आने लगा है, अब तो काकी की खातिर बढ़ेगी, अब तो काकी बुलाने से भी नहीं बोलेगी। बेचारी सरलता से कहने लगी, भैया पत्र आवे रुपया आवे तो हम सबके लिए अच्छा है। ऐसा कहकर आंखों से आंसू भरकर संतोषी माता के मंदिर में आकर मातेश्वरी के चरणों में गिरकर रोने लगी। हे माँ, मैंने तुमसे पैसा नहीं मांगा, मुझे पैसे से क्या काम है, मुझे तो अपने सुहाग से काम है, मैं तो अपने स्वामी के दर्शन और सेवा मांगती हूँ। तब माता ने प्रसन्न होकर कहा कि जा बेटी, तेरा स्वामी जरूर आएगा। यह सुनकर खुशी से बावली हो वह घर में जाके काम करने लगी। अब संतोषी माँ ने विचार किया कि इस भोली पुत्री से मैंने कह तो दिया कि तेरा पति आ जाएगा, पर आएगा कहाँ से? वह तो स्वप्न में भी इसे याद नहीं करता, उसे याद दिलाने के लिए मुझे जाना पड़ेगा। इस तरह माता बुढ़िया के बेटे के पास जाके स्वप्न में प्रकट होकर कहने लगी, साहूकार के बेटे, सोता है या जागता है? वह बोला, माता सोता भी नहीं हूँ, जागता भी नहीं हूँ, बीच में ही हूँ, कहो क्या आज्ञा है? माँ कहने लगी, बेटा तेरा घर बार कुछ है या नहीं? वह बोला, मेरा सब कुछ है, माता है, माँ बाप है, भाई बहन है, बहू है, क्या कमी है?
माँ बोली, भोले पुत्र, तेरी स्त्री घोर कष्ट उठा रही है, तेरे माँ बाप उसे दुख दे रहे हैं, वह तेरे लिए तरस रही है, तू उसकी सुध ले। वह बोला, हाँ माँ, यह तो मुझे मालूम है, परंतु मैं जाऊं तो जाऊं कैसे? परदेश की बात है, लेन देन का कोई हिसाब नहीं, कोई जाने का रास्ता नजर नहीं आता, कैसे चला जाऊं? माँ कहने लगी, मेरी बात मान, सवेरे नहा धोकर संतोषी माता का नाम लेना, घी का दीपक जलाना, दंडवत करके दुकान पर जाकर बैठना, देखते ही देखते तेरा लेन देन सब चुक जाएगा, जमा माल बिक जाएगा, सांझ होते होते धन का ढेर लग जाएगा। जब सवेरे बहुत जल्दी उठ उसने लोगों से अपने सपने की बात कही तो वे सब उसकी बात को अनसुनी कर कर दिल्लगी उड़ाने लगे। कहीं सपने में भी सच होते हैं। एक बुढ़ा बोला, देख भाई, मेरी बात मान, इस प्रकार सांच झूठ करने के बदले देवता ने जैसा कहा है वैसा करने में तेरा क्या जाता है। वह उस बुढ़े की बात मानकर स्नान कर संतोषी माता को दंडवत कर घी का दीपक जलाया और दुकान पर जाकर बैठ गया। थोड़ी ही देर में वह क्या देखता है कि देने वाले रुपया लाए, लेने वाले हिसाब लेने लगे। कोठे से भरे सामानों को खरीदा नकद दाम में ही सौदा करने लगे। शाम तक धन का ढेर लग गया। माता का चमत्कार देखकर वह प्रसन्न हो मन में माता का नाम ले घर ले जाने के वास्ते गहना कपड़ा खरीदने लगा। वहां के काम से निपटकर वह घर को रवाना हुआ। वहां बहू बेचारी जंगल में लकड़ी लेने जाती है। लौटते वक्त माँ के मंदिर पर विश्राम करती है। वह तो उसका रोजाना रुकने का स्थान था। दूर से धूल उड़ती देख वह माता से पूछती है, हे माता, यह धूल कैसे उड़ रही है? माँ कहती है, हे पुत्री, तेरा पति आ रहा है, अब तू ऐसा कर, लकड़ियों के तीन बोझ बना ला, एक नदी किनारे रख, दूसरा मेरे मंदिर पर और तीसरा अपने सिर पर रख। तेरे पति को लकड़ी का गट्ठा देखकर मोह पैदा होगा, वह वहां रुकेगा, नाश्ता पानी बनाकर खाकर माँ से मिलने जाएगा। अब तू लकड़ियों का बोझ उठाकर घर जाना और बीच चौक में गट्ठा डालकर तीन आवाजें जोर से लगाना, लो सासू जी लकड़ियों का गट्ठा लो, भूसे की रोटी दो और नारियल के खोपरे में पानी दो, आज कौन मेहमान आया है।
माँ की बात सुन बहू बहुत खुश हुई, बोली, बहुत अच्छा माता, और कहकर प्रसन्न हो लकड़ियों के तीन गट्ठे ले आई। एक नदी तट पर, एक माता के मंदिर पर रखा। इतने में ही एक मुसाफिर आ पहुंचा। सूखी लकड़ी देखकर उसकी इच्छा हुई कि अब यहीं विश्राम करें और भोजन बनाकर खाकर गांव जाएं। इस प्रकार भोजन बना विश्राम कर वह गांव को गया। सबसे प्रेम से मिला। उसी समय बहू सिर पर लकड़ी का गट्ठा लेकर आती है। लकड़ी का भारी बोझ आंगन में डालकर जोर से तीन आवाजें लगाती है, लो सासू जी लकड़ी का गट्ठा लो, भूसे की रोटी दो, नारियल के खोपरे में पानी दो, आज कौन मेहमान आया है। यह सुनकर सास बाहर आई और अपने दिए हुए कष्टों को बुलाते हुए कहती है, बहू ऐसा क्यों कहती है, तेरा मालिक ही तो आया है, आ बैठ, मीठा भात खा, भोजन कर, कपड़े गहने पहन। इतने में आवाज सुनकर उसका स्वामी बाहर आया और अंगूठी देखकर व्याकुल हो माँ से पूछता है कि माँ यह कौन है। माँ कहती है, बेटा ये तेरी बहू है, आज बारह वर्ष हो गए हैं, तू जब से गया है तब से सारे गांव में जानवरों की तरह भटकती फिरती है, काम काज घर का कुछ नहीं करती, चार समय आकर खा जाती है। अब तुझे देखकर भूसे की रोटी और नारियल के खोपरे में पानी मांग रही है। वह लज्जित होकर बोला, ठीक है माँ, मैंने इसे भी देखा है और तुम्हें भी देखा है। अब मुझे दूसरे घर की चाबी दो, उसमें रहूंगा। तब माँ बोली, ठीक है बेटा, तेरी जैसी मर्जी, कहकर ताली का गुच्छा पटक दिया। उसने ताली ली और दूसरे कमरे में जो तीसरी मंजिल के ऊपर था खोलकर सारा सामान जमाया। एक दिन में ही वहां राजा के महल जैसा ठाट बाट हो गया। अब क्या था, वो दोनों सुखपूर्वक रहने लगे। इतने में अगला शुक्रवार आया। बहू ने अपने पति से कहा कि मुझे माता का उद्यापन करना है। पति बोला, बहुत अच्छा, खुशी से करो। वह तुरंत ही उद्यापन की तैयारी करने लगी। जेठ के लड़कों को भोजन के लिए कहने गई। उसने मंजूर किया, परंतु जेठानी अपने बच्चों को सिखलाती है, देखो रे, भोजन के समय सब लोग खटाई मांगना, जिससे कि उसका उद्यापन पूरा न हो सके। लड़के खाना खाने बैठे, खीर पेट भरकर खाई, परंतु याद आते ही कहने लगे कि हमें कुछ खटाई दो, खीर खाना नहीं भाता, देखकर अरुचि होती है। बहू कहने लगी, खटाई किसी को नहीं दी जाएगी, यह संतोषी माता का प्रसाद है। लड़के तुरंत उठकर खड़े हुए, बोले, पैसा लाओ। भोली बहू कुछ नहीं जानती थी, सो उसने पैसे दे दिए। लड़के उसी समय जाकर के इमली लाकर खाने लगे। यह देखकर बहू पर माताजी ने कोप किया। राजा के दूत उसके पति को पकड़कर ले गए। जेठ जिठानी मन माने खोटे वचन कहने लगे। लूट लूट कर धन इकट्ठा करके लाया था, सो राजा के दूत पकड़कर ले गए। अब सब मालूम पड़ जाएगा, जब जेल की हवा खानी पड़ेगी। बहू से यह वचन सहन नहीं हुए। रोती रोती माता के मंदिर में गई। हे माता, तुमने यह क्या किया? हंसाकर अब क्यों रुलाने लगी? माता बोली, पुत्री, तूने उद्यापन करके मेरा व्रत भंग किया है, इतनी जल्दी सब बातें भूल गई। वह कहने लगी, माता, भूली तो नहीं हूँ, न कुछ अपराध किया है, मुझे तो लड़कों ने भूल में डाल दिया, मैंने भूल से उन्हें पैसे दे दिए, मुझे क्षमा कर दो माँ। माँ बोली, ऐसे भी कहीं भूल होती है? वह बोली, माँ मुझे माफ़ कर दो, मैं फिर से तुम्हारा उद्यापन करूंगी। माँ बोली, अब भूल मत करना। वह बोली, अब न होगी माँ, अब बतलाओ वह कैसे घर वापस आएंगे? माँ बोली, जा पुत्री, तेरा पति तुझे रास्ते में ही आता हुआ मिलेगा। वह घर को चली तो रास्ते में पति आता हुआ मिला। उसने पूछा, तुम कहाँ गए थे? तब वह कहने लगा, इतना धन कमाया है, उसका टैक्स राजा ने मांगा था, वह भरने गया था। वह प्रसन्न होकर बोली, भला हुआ, अब घर चलो। कुछ दिनों बाद फिर शुक्रवार आया। वह बोली, मुझे माता का उद्यापन करना है। पति ने कहा, करो। वह फिर जेठ के लड़कों से भोजन को कहने लगी। जेठानी ने तो एक दो बातें सुनाई और लड़कों को सिखा दिया कि तुम पहले ही खटाई मांग लेना। लड़के कहने लगे, हमें खीर खाना नहीं भाता, जी बिगड़ता है, कुछ खटाई खाने को दो। वह बोली, खटाई खाने को नहीं मिलेगी, आना हो तो आओ। वह ब्राह्मणों के लड़कों को भोजन कराने के लिए ले आई और यथाशक्ति दक्षिणा देकर एक एक फल उन्हें दिया। इससे संतोषी माता प्रसन्न हुई। माता की कृपा होते ही नवे महीने में उसको चंद्रमा के समान सुंदर पुत्र पैदा हुआ। पुत्र को लेकर प्रतिदिन माताजी के मंदिर में जाने लगी। माँ ने सोचा कि यह रोज आती है, आज क्यों न मैं ही इसके घर चलूं, इसका आसरा भी देखूं तो सही। यह विचार करके माता ने भयानक रूप बनाया। गुड़ और चने से सना मुख, ऊपर सूंड के समान होठ, उस पर मक्खियां भिनभिना रही थी। दहलीज में पांव रखते ही उसकी सास चिल्लाई, देखो रे कोई चुड़ैल डाकिन चली आ रही है, लड़कों इसे भगाओ नहीं तो ये किसी को खा जाएगी। लड़के डरने लगे और चिल्लाकर खिड़की बंद करने लगे। बहू रोशनदान में से देख रही थी, प्रसन्नता से पगली होकर चिल्लाने लगी, आज मेरी माताजी मेरे घर आई है। यह कहकर बच्चे को दूध पिलाने से हटाती है।
इतने में ही सास का क्रोध फूट पड़ा और बोली, रांड, इसे देखकर कैसे उतावली हुई जो बच्चे को पटक दिया। इतने में माँ के प्रताप से जहाँ देखो वहीं लड़के ही लड़के नजर आने लगे। वह बोली, माँ जी, मैं जिनका व्रत करती हूँ यह वही संतोषी माता है। इतना कहकर झट से सारे घर के किवाड़ खोल देती है। सबने माता के चरण पकड़ लिए और विनती करके कहने लगे, हे माता, हम मूर्ख हैं, हम अज्ञानी हैं, पापी हैं, तुम्हारे व्रत की विधि हम नहीं जानते। तुम्हारा व्रत भंग करके हमने बहुत बड़ा अपराध किया है। हे माता, आप हमारा अपराध क्षमा करो। इस प्रकार माता प्रसन्न हुई। माता ने बहू को जैसा फल दिया वैसे सबको देना, जो पड़े उसका मनोरथ पूर्ण हो। बोलो संतोषी माता की जय। योग सिद्धि विधेय जनक को गुरु अष्टावक्र ने आधे श्लोक में ही सब शास्त्रों का सार बता दिया था। ग्रंथ करोड़न में कहा है यह सबका सार, ब्रह्मा सत्य है जग है झूठा, जीव तू ब्रह्म निहार, जीव से ही जीवित जगत, माया खेलत खेल, ब्रह्म रूप पहचान लो कटे जगत की जेल। माता के भोग लगाने के समय की विनती। भोग लगाओ मैया योगेश्वरी, भोग लगाओ मैया भुवनेश्वरी, भोग लगाओ अन्नपूर्णेश्वरी, मधुर पदार्थ मन भाए, थाल सजाऊं खाजा खीर, प्रेम सहित विनती करूं धर धीर, तुम माता करुणा गंभीर, भक्त चना गुण प्रिय पाए, शुक्रवार तेरो दिन प्यारो, कथा तुम्हारी भक्तों के दुख टारो, भाव मन में तेरो न्यारो, मन माने सुख प्रगटाए। पूरी कथा सुनने के बाद संतोषी माता की आरती भी जरूर बोलनी चाहिए। तो संतोषी माता जी की आरती इस प्रकार है। जय संतोषी माता, जय संतोषी माता, अपने सेवक जन की, अपने सेवक जन की सुख संपत्ति दाता। ओम जय संतोषी माता। सुंदर चीर सुनहरी माँ धारण कीनो मैया, माँ धारण कीनो, हीरा पन्ना दम के, हीरा पन्ना दम के, तन सिंगार लीनो। जय संतोषी माता। गेरू लाल छटा छवि बदन कमल सोए मैया, बदन कमल सोहे, मंद हसत करुणामयी, मंद हसत करुणामयी, त्रिभुवन जन मोहे। जय संतोषी माता।
स्वर्ण सिंहासन बैठी चंवर डुरे प्यारे मैया, चंवर डुरे प्यारे। धूप दीप नैवेद्य, धूप दीप नैवेद्य, मधुमेवा भोग धरे। जय संतोषी माता। गुड़ अरुचना परम प्रियता में संतोष कियो मैया, तामे संतोष कियो। संतोषी कहलाई, संतोषी कहलाई, भक्तन वे भव दियो। जय संतोषी माता। शुक्रवार प्रिय मानत, आज दिवस सोई मैया, आज दिवस सोई। भक्त मंडली आई, भक्त मंडली आई, कथा सुनत मोही। जय संतोषी माता। मंदिर जगमग ज्योति, मंगल ध्वनि छाई मैया, मंगल ध्वनि छाई। विनय करे हम बालक, विनय करे हम बालक, चरणन सिर नाई। जय संतोषी माता। भक्ति भाव में पूजा अंगीकृत कीजे मैया, अंगीकृत कीजे। जो मन बसे हमारे, जो मन बसे हमारे, इच्छा फल दीजे। जय संतोषी माता। दुखी दरिद्री रोगी संकट मुक्त किए मैया, संकट मुक्त किए। बहुधन धान्य भरे, बहुधन धान्य भरे, घर सुख सौभाग्य दिए। जय संतोषी माता। ध्यान धरो जाने तेरो, मनवांछित फल पायो मैया, मनवांछित फल पायो। पूजा कथा श्रवण कर, पूजा कथा श्रवण कर, घर आनंद आयो। जय संतोषी माता। शरण गहे की लज्जा रखियो जगदम्बे मैया, रखियो जगदम्बे। संकट तू ही निवारे, संकट तू ही निवारे, दयामयी माँ अम्बे। जय संतोषी माता। संतोषी माँ की आरती जो कोई नर गावे मैया, जो कोई नर गावे। रिद्ध सिद्ध सुख संपत्ति, रिद्ध सिद्ध सुख संपत्ति, जी भर के पावे। जय संतोषी माता। जय संतोषी माता मैया, जय संतोषी माता। अपने सेवक जन की सुख संपत्ति दाता। जय संतोषी माता।
इस तरह आज मैंने आपको संतोषी माता की व्रत कथा, आरती और भोग में क्या बोला जाता है वो सुनाया। अगर आप शुक्रवार संतोषी माता का व्रत करते हैं तो साथ में कथा, कहानी और आरती जरूर बोलनी चाहिए। इससे आपको व्रत के साथ कथा, कहानी और आरती का भी पूरा फल मिलता है।
और अगर आपको ये कहानी अच्छी लगे तो कमेंट बॉक्स में जय हो संतोषी माता की जरूर लिखें।